नमस्कार, मैं हूं Yogesh Rana और आइए बात करते हैं उत्तराखंड पैसे को कैसे होता जा रहा है मोहताज। बात शुरू करने से पहले कुछ फैक्ट जान लेते हैं ताकि बात तथ्यों के साथ की जा सके। पहले फैक्ट की बात करें तो मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami सरकार का दूसरा विधानसभा सत्र 7 जून से Gairsain में होने जा रहा है। इसमें धामी सरकार पहला बजट पेश इस विधानसभा का करने जा रही है। और दूसरी बात करें तो 22 साल पहले जब उत्तराखंड का गठन हुआ था तो 4000 करोड़ का उत्तराखंड पर कर्ज था। यह कर्ज 2021-22 के अगर बजट सत्र की बात करें तो चौहत्तर हजार करोड़ तक पहुंच गया है। लेकिन हालात इसी तरह से बदहाल होते रहे तो अगले तीन साल में एक लाख करोड़ को पार कर जाएगा। यह एक ऐसी हकीकत है और उस हकीकत को बयां करते हुए ये ऐसे आंकड़े हैं जो सरकारी एजेंसियों से लिए गए हैं। सरकारी एजेंसियों ने ये चेतावनी देते हुए आंकड़े पेश किए हैं कि अगर हालात नहीं सुधरे और उत्तराखंड की सरकार ने अपने कमाई के साधन नहीं बढ़ाए तो तीन साल में, आने वाले तीन साल बाद एक लाख करोड़ से ज्यादा का कर्ज उत्तराखंड सरकार के सर पर हो जाएगा। इसे थोड़ी सी और आसान भाषा में समझे तो आप भी अपने घर में कमाई और खर्च का लेखा जोखा रखते ही होंगे। सरकारी आंकड़ों और मीडिया में लगातार आई रिपोर्ट के विश्लेषण के बाद बात करें तो उत्तराखंड सरकार की खुद की कमाई एक साल की करीब करीब हजार नौ सौ चवालीस करोड़ रुपए हो जाती है। इसमें sale tax, VAT, state excise, stamp duty, road tax सहित अन्य टैक्स से आने वाले रुपए शामिल है। ये कमाई जो प्रदेश सरकार के टैक्सेज है उनसे आती है। और अगर प्रदेश सरकार के इस कुल राजस्व की बात करें तो ये जो कुल राजस्व बन रहा है प्रदेश सरकार की इनकम जो है उससे, और जो प्रदेश सरकार के को केंद्र सरकार अनुदान देती है उस टोटल को भी जोड़ ले तो चवालीस हजार एक सौ तिहत्तर करोड़ रुपए का राजस्व प्राप्त होता है। और उत्तराखंड सरकार की इस कुल कमाई का पैंसठ पैंसठ फीसदी यानी कि तीस हजार करोड़ के आसपास जो रुपया है वो वेतन, पेंशन और कर्ज का ब्याज चुकाने में चला जाता है। अब चवालीस हजार करोड़ में से तीस हजार करोड़ तो इसी तरह सीधे सीधे निकल जाते हैं। आप समझ ही सकते हैं कि फिर प्रदेश सरकार के पास बचता कितना होगा। आपको ये आंकड़े बोर कर सकते हैं, हो सकता है ये ध्यान में आए कि ये आंकड़ों की बाजीगिरी है, आंकड़ों पर बात क्यों की, की जा रही है। लेकिन आप सोचिए, जब आप अपने घर का हिसाब करते हैं तो आप कितने बोर होते हैं? नहीं होते। इसीलिए उत्तराखंड आपका अपना घर है, इसके बारे में भी एक जिम्मेदार नागरिक की हैसियत से यह बात हमें जाननी चाहिए, ये हमारी ड्यूटी है। इसीलिए बात को आगे बढ़ाते हुए तीसरे बिंदु की तरफ चलते हैं। और तीसरे बिंदु पर अगर हम प्रदेश के सारे निकायों की बात करें तो बहुत ही चौंकाने वाली सूचना प्राप्त होती है।
उत्तराखंड में आठ नगर निगम है और इन आठ नगर निगमों को मिलाकर सारे नगर निकायों की बात करें तो बानवे है। लेकिन आपको यह जान लेना चाहिए कि इनमें से एक भी ऐसा नहीं है जो अपने कर्मचारियों को वेतन तक देने की स्थिति में हो। उसकी इतनी भी कमाई नहीं है कि कर्मचारियों को वेतन भी दिया जा सके। नैनीताल, अल्मोड़ा, मसूरी, रामनगर, श्रीनगर तक की अगर आमदनी की बात करें तो वे सालों साल घटती जा रही है। और ये वो नाम है जहां पर पर्यटन को लेकर सबसे अच्छी स्थिति है और इनके पास संसाधन भी सबसे ज़्यादा है प्रदेश के अन्य निकायों के मुकाबले, इसीलिए इनकी चर्चा हो रही है। लेकिन ये सारे के सारे घाटे में हैं। सारे निकाय प्रदेश सरकार की ओर एक एक पैसे के लिए मुंह उठाए तकते रहते हैं कि कब पैसा आए और कब कर्मचारियों को वेतन तक बांटा जाए। यह प्रदेश सरकार की और प्रदेश के निकायों की आर्थिक हालात को दर्शाती हुई एक तस्वीर है और इस तस्वीर को समझना चाहिए, क्योंकि पिछले 22 सालों में हम उस स्थिति में भी खड़े नहीं हो पाए हैं जो अपने खर्चों की पूर्ति खुद कर सके। आखिर क्यों? यह एक सवाल है और यह सवाल उस वक्त और भी बहुत जरूरी हो जाता है जब उत्तराखंड के पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज कहते हैं कि उत्तराखंड में पर्यटन के क्षेत्र में खूब निवेश हो रहा है। उन्होंने कल ही कहा है कि 2016 से लेकर अब तक उत्तराखंड में चार हज़ार पाँच सौ बयासी करोड़ रुपए का निवेश हुआ है। यह साढ़े चार हजार करोड़ रुपए की जो बात की जा रही है, ये आंकड़ा छह साल का है और निवेश कहाँ हुआ है? खुद पर्यटन मंत्री के हवाले से बात करें तो आप जान लीजिए, प्रदेश में कुल एक सौ पिचानवे इकाइयों में यह निवेश हुआ है और इसमें hotel, motel, resort, restaurant, car parking आदि शामिल है। आप समझ सकते हैं कि कहाँ निवेश है और किस लेवल का निवेश है। जब आंकड़ा बहुत सालों का जोड़ जाड़ कर बताया जाए तो माना जाना चाहिए कि उपलब्धि बहुत बड़ी हमारे पास नहीं है, इसीलिए एक साल का आंकड़ा नहीं बताया जा रहा है, 2016 से अब तक का आंकड़ा बताया जा रहा है। क्योंकि अगर हम पिछले एक दो तीन सालों की बात करें तो बहुत बड़ा आंकड़ा कोई निकलता होगा नहीं, यह मानकर चलना चाहिए। और अगर बहुत अच्छे आंकड़े होते तो छह साल का आंकड़ा जोड़ जाड़ कर ना बताया जाता, ये फिगर ना बनाई जाती। यह एक हकीकत है जिसे हर उत्तराखंडी को जानना चाहिए, इससे वाकिफ होना बहुत जरूरी है, क्योंकि कमाई बढ़ाने के लिए कुछ ऐसे ठोस उपाय सरकार कर नहीं रही है जिससे प्रदेश की सरकार की आर्थिक स्थिति और विभागों की आर्थिक स्थिति में उन्नति की तस्वीर दिख सके। नगर निकाय प्रदेश सरकार की ओर और प्रदेश सरकार केंद्र सरकार की ओर अनुदान के लिए देखते रहते हैं। सरकारी कर्मचारियों का वेतन तक देने में दिक्कत हो रही है, अधिकतर निगम और निकाय घाटे में हैं। ऐसे हालात कैसे और कब तक बने रहेंगे, इस पर बात होनी चाहिए, इस पर विमर्श होना चाहिए और सरकार को भी इस पर सोचना चाहिए। और इस विधानसभा सत्र में इन हालातों को लेकर चर्चा होनी चाहिए और उत्तराखंड सरकार कोई एक समुचित हल जनता को बताना चाहिए, जनता के सामने पेश करना चाहिए। ऐसी उत्तराखंड सरकार से उम्मीद है और यह उम्मीद उत्तराखंड के हर नागरिक को है, हर उत्तराखंडी को है। इसीलिए ये देखना बहुत जरूरी होगा कि इस बजट सत्र से उत्तराखंड सरकार देने वाली क्या है, हिसाब लगाने वाली क्या है, और ये जो कर्ज बढ़ता जा रहा है उत्तराखंड सरकार पर, इसको कम करने के लिए, उतारने के लिए कौन से ऐसे काम किए जाने हैं जिस पर जनता को बताया जा सके और जनता ये समझ सके कि हाँ, आने वाला समय बेहतर हो सकता है उत्तराखंड के लिए, उत्तराखंड के हर नागरिक के लिए। नमस्कार, आप बने रहे मेरे साथ।